नमस्कार में हुआ बदासिफ और आप देख रहे हैं नेक्स्त राइने उसकार राहूल गांधी जेल जाएंगे राहूल गांधी अमेरीका से क्यों मोदी सरकार पर हमला बोल रहे हैं क्या हो सकती है इसके पीछे की वज़ा क्या है सच्चाई जरा इसको हम तफसी से समझेंग क्यों मिर्ची लगी है बीज़पी को आखिर इसको लेकर देखी सुप्रिया शिर्नेत किस तरीके से बता रहे हैं कि राहूल गांधी के बियान से मोदी सरकार में खलबली क्यों मची है जरा गोर से देखे राहूल गांधी जी विदेश के दौरे में है और यह सर्विदित कि जैसे ही वो विदेश जाएंगे भाजपा की IT सेल, चलर चुमबक एंकर, चवनी चाप ट्रोल नेता और बड़े बड़े ट्रोल मंत्री कूद पढ़ेंगे ये कहने पर कि अरे मोदी जी की बेज़ती होगी, अरे देश के खिलाब बोल दिया, अरे देश का विदेश की ध अरे वो आईना आपको यहां पर भी दिखाते हैं, यहां पर आप साजश रचकर, शद्यांत रचकर उनकी सदसता खतम करते हैं, उनका माइक म्यूट करते हैं, विपक्ष की कारवाई सदन वाली नहीं दिखाते हैं, यह आपकी असलियत है, लेकिन राहुल गांदी जी लग अर्थिका सामानता का, चीन का, अडानी का, उससे घबराकर आप उल जलूल बाते करते हैं, अरे मोधी विरोधी, अरे देश विरोधी, अरे भाईया, देश की बात करना मोधी विरोधी कब से हो गया, और मोधी जी देश से उपर है क्या, पहली बात, एक बात और कहना चाह कर अभी हाली की बात है ऐस्ट्रेलिया गे थे किसी ने वहाँ पर बॉस कह दिया अरे भाई या चरण चुम्बक मीडिया तो मानो गदगद हो गया वाँ वाँ होने लगा लेकिन उसी के 24 गंटे के अंदर ऐस्ट्रेलिया ने देश के छे राग्जियों से स्टूडन्स के आने पर पाबंदी लगा दी अरे बॉस थे तो पाबंदी हटाते और चरण चुम्बको एक शब्द उसपर नहीं निकला आपके तो दिक्कत की बात यह है कि मोधी जी के बारे में राहुल जीन ऐसा कुछ भी नहीं कहा है उनकी तारीफ करी है क्या कहा है कि मोधी जी इतने सर्व ज्यानी है जिनको यह सारी बाते आती है अब भक तस्मंजस में है कि इस पर क्या कहें अगर कुछ कहेंगे तो मोधी जी की काबलियत पे शक हो गया और अगर कुछ नहीं कहेंगे तो मतलब राहुल जी की बात सही है तो फस गए बेचारे भक लेकिन भक्तों मुझे आपको छोटी सी राय देनी है और राय ये है कि मोधी जी ने महांतन थेयोरियां दी है इस दुनिया को याद है ना रेडार थेयोरी फिर गटर गैस से चाय बनाने वाली थेयोरी फिर हवा से पानी निकालो विंड मिल वाली थेयोरी फिर सद्यो पुरानी कॉस्मेटिक सर्जरी थे फिर 140 करोड के देश में 600 करोड धून लेने वाली थियोरी, फिर मौसम नहीं बदला है, हम बदल गए हैं थियोरी, फिर 1988 में इमेल और डिजिटल कैमरा वाली थियोरी, मतलब लिस्ट तो बहुत लंबी है, A2, B2 is equal to 2AB वाली थियोरी, फिर विवेका नन जी, गुरुनानक दे इस देश का लोकतंत्र प्रखर है, उसको और पुर्जोर बनाना है, इस देश का लोकतंत्र तो वो है, जहां पर प्रधान मंत्री नहरू अपने खिलाफ आर्टिकल लिखते थे और आपकी तरह रोना नहीं रोते थे, जहां विश्व की आँख में आँख डालकर भारत का हि जो लोकतंत्र में एक नागरिक होने के नाते उनको करना चाहिए, विपक्ष का सदस्य होने के नाते करना चाहिए, आप लाख रोना रोते रहिए, मीडिया लाख सवाल उठाता रहे, असलियत यह सवाल आज पूरा देश उठा रहा है, आईने में आप देखने ही रहे, आइने की साफ कर रहे हैं लगी चेहरे पर हुई है। कि अमेरिका से जिस चीजों का वो जिकर कर रहे हैं अपने संसद सदसिता का भी उन्होंने जिकर किया क्या इस मसले पे वाकई में अब फिर से आएंगे तो क्या अपकी बार जेल ही चले जाएंगे ये एक बटा सवाल है।